तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं iibf के द्वारा लिया गया बीसीबीएफ एग्जाम के बारे में। इस एग्जाम को क्लियर करने के बाद आप लोग अपना बीसी सेंटर ओपन कर सकते हो, आप लोग अपना एक बीसी पॉइंट ओपन कर सकते हो। इस वीडियो में टोटल मैं दो टॉपिक्स को कवर करूंगा। सबसे पहला टॉपिक कि किस प्रकार आप लोग iibf एग्जाम को क्लियर कर सकते हो, ओनली दो घंटे में आप लोगों को certificate kaise milega. और दूसरा टॉपिक के बारे में बात करें तो आप लोग किस प्रकार से iibf exam center को ओपन कर सकते हो। अगर आप लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, csc VLE हो, तो किस प्रकार से आप लोग अपने csc center में ही csc की मदद से iibf exam center को ओपन कर सकते हो। आप लोगों के एरिया में जितने भी कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करेंगे iibf BC exam के लिए, उन सभी का एग्जाम आप लोग अपने सेंटर में दिला सकते हो। पर कैंडिडेट का एग्जाम लेने पर आप लोगों को 300 से 400 तक का कमीशन मिलेगा। और साथ ही साथ मैं अपने iibf center को लॉगिन करके भी दिखाऊंगा कि किस प्रकार आप लोगों को डैशबोर्ड मिलेगा, कैसे आप लोगों को स्टूडेंट का एग्जाम कंडक्ट कराना होता है, ये सारे डिटेल्स आप लोगों को मिल जाएगी। तो दोस्तों इन दोनों टॉपिक्स के बारे में कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में आप लोगों को पता चल जाएगी, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए आज की इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले टॉपिक के बारे में बात कर लेते हैं कि किस प्रकार आप लोगों को iibf BC exam को क्लियर करना है, ओनली दो घंटे में कैसे certificate मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को एग्जाम देने के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, फिर आप लोगों को एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा और उसके बाद आप लोगों को एग्जाम देना पड़ेगा। तो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस काफ़ी आसान है, आप लोगों को सिंपली इस लिंक में आना है और यहाँ पे कुछ डिटेल्स दी जाएंगी जिससे आप लोगों को फिल करना है। लेकिन इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक डिटेल्स में वीडियो बनाया हुआ है किस प्रकार आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, साथ ही साथ किस प्रकार आप लोग पास हो गए, क्वेश्चन आंसर्स कहाँ से मिलेगा, इसके लिए आप लोग इस वीडियो को देख सकते हो। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे ही आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लेते हो, आप लोगों को अपना exam center पर पहुंचना है और वहां पे आप लोगों को एग्जाम देना होगा। एग्जाम देने के बाद किस प्रकार आप लोग ओनली दो घंटे में certificate को डाउनलोड कर सकते हो, इसके बारे में आगे बात करेंगे। अब हम लोग सेकेंड टॉपिक के बारे में बात कर लेते हैं कि अगर आप लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, csc VLE हो, तो किस प्रकार से आप लोग iibf exam center को ओपन करोगे। आप लोगों को पता होगा कि csc का एक प्रोडक्ट है csc academy. आप लोगों को csc onboarding के बारे में अगर पता नहीं है तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि हर एक ब्लॉक लेवल में csc academy को ओपन किया गया है, जिसका नाम csc onboarding रखा गया है। और जो भी CSC VLE CSC onboarding form को फिल करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, उन्हीं लोगों को iibf exam center मिलेगा और वो अपने सेंटर में iibf के एग्जाम को दिला सकते हैं किसी भी कैंडिडेट को। तो ब्लॉक लेवल csc academy को ओपन करने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहना चाहिए, इसके बारे में मैं बात करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं अगर आप लोग ब्लॉक लेवल csc academy को ओपन कर लेते हो तो। तो इस पेज में आने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में onboarding सर्च करना है। आप लोगों को यहाँ पे लिंक मिल जाएगा। इस लिंक में जैसे आप लोग क्लिक करो तो आप लोगों के सामने ये होम पेज आ जाएगा। होम पेज में ही आप लोगों को बेनिफिट्स दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे सर्विसेज का लिस्ट दिया गया है, क्या-क्या आप लोग कर सकते हो अगर आप लोग ब्लॉक लेवल csc को ओपन कर लेते हो। सबसे पहले तो आप लोगों को ऑनलाइन एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएगा। IIBF का एग्जामिनेशन सेंटर आप लोगों को मिलेगा, साथ ही सिम्बोसिस का आप लोगों को मिलेगा और भी अदर्स कुछ कंपनीज हैं जो कि बहुत सारे एग्जाम्स को कंडक्ट कराती है, उनका एग्जामिनेशन सेंटर आप लोगों को मिल जाएगा। कोई भी अगर एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहा हो तो एग्जामिनेशन सेंटर में आप लोगों का सेंटर को वो सेलेक्ट कर सकता है और आप लोग उसका एग्जाम ले सकते हो। नीचे आप लोग स्क्रॉल करोगे तो और भी डिटेल्स आप लोगों को मिलेगा, जैसे कि पीडब्ल्यूडी स्किल सेंटर आप लोग ओपन कर सकते हो। अगर आप लोग ब्लॉक लेवल CSC academy को ओपन कर लेते हो। और भी कुछ कुछ सर्विसेज दी गई है, जैसे कि सेल्फ पेज ट्रेनिंग कोर्सेज, ये आप लोग करा सकते हो अपने CSC सेंटर से। साथ ही साथ और भी आप लोग प्रोग्राम्स को कंडक्ट करा सकते हो, जिसके बदले काफ़ी अच्छी आप लोगों को कमीशन मिलेगी, काफ़ी अच्छी कमाई आप लोग कर सकते हो। बेनिफिट्स टू VLE का यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो और भी डिटेल्स में आप लोगों को सारी बेनिफिट्स पॉइंट बाय पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगी कि कौन कौन सा बेनिफिट्स आप लोगों को मिल सकता है। अब यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं कि किस प्रकार आप लोग ब्लॉक लेवल CSC academy को ओपन कर सकते हो। तो दोस्तों एक ब्लॉक में एक ही ब्लॉक लेवल CSC academy को ओपन किया जा रहा है। यहाँ पे एक लिंक दिया गया था जिसकी मदद से आप लोग पता कर सकते थे कि आप लोगों के ब्लॉक में कौन सा block level CSC academy open है या फिर नहीं है। आप लोग सबसे पहले फाइंड करोगे कि आप लोगों के ब्लॉक में कोई भी block level CSC academy open किया हुआ है या फिर नहीं। तो इसे कैसे आप लोगों को फाइंड करना है इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को IIBF registration form में आना है। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आप लोगों को एग्जामिनेशन सेंटर को सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे मीडियम मैंने ऑलरेडी सेलेक्ट किया हुआ है hindi, और यहाँ पे सेंटर का नेम आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट का नेम सेलेक्ट करोगे और उसके बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ पे वेन्यू का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आप लोग वेन्यू को सेलेक्ट करोगे और यहाँ पर आप लोगों को सारा लिस्ट मिल जाएगा कि आप लोगों के ब्लॉक लेवल में CSC academy ओपन किया हुआ है या फिर नहीं। एक डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे ब्लॉक रहते हैं तो उस ब्लॉक के हिसाब से आप लोग देख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे इस सेंटर पे अपना कर्सर को ले जाता हूँ तो इसकी कंप्लीट डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगी। साथ ही आप लोगों को पिन कोड भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगर आप लोगों का भी पिन कोड यही है तो आप लोगों के ब्लॉक में ऑलरेडी CSC academy open किया हुआ है, आप लोग वहाँ पे ओपन नहीं कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग फिर भी CSC academy को ओपन करना चाहते हो ब्लॉक लेवल में, तो दोस्तों आप लोग अपने डीएम को कांटेक्ट कर सकते हो, डीएम को मैसेज कर सकते हो, वो आप लोगों का CSC academy ओपन करा सकता है ब्लॉक लेवल का। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि iibf examination centre अगर आप लोगों को ओपन करना है, आप लोगों के ब्लॉक लेवल में कोई भी CSC academy ओपन नहीं किया गया है, iibf centre कोई भी नहीं है, तो आप लोगों को सिंपली इस होम पेज में आना है और यहाँ पे सिंपली आप लोगों को रजिस्टर हेयर पर क्लिक करना है। इससे पहले आप लोग जान ले कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आप लोगों के पास होनी चाहिए। इसके लिए सिंपली आप लोग रजिस्ट्रेशन स्टेप पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे सारा डिटेल्स आप लोगों को दिया जाएगा। जैसे कि सबसे पहला स्टेप है आप लोगों को VLE एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे सिंपली आप लोगों को फीस जमा करना होगा। ये फीस पाँच हज़ार रुपये का है, पाँच हज़ार रुपये आप लोगों को पेमेंट करना पड़ेगा। फिर आप लोगों को फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा और ऑनलाइन फॉर्म में आप लोगों को एक एफिडेविट भी बनाना होगा। एफिडेविट आप लोगों को अपलोड करना पड़ेगा।
एफिडेविट किस प्रकार आप लोग बना सकते हो इसके बारे में मैं कंप्लीट डिटेल्स जल्द ही ले आऊँगा, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और इसके बाद दोस्तों आप लोगों का सिंपली वेरिफिकेशन होगा आप लोगों के डीएम के द्वारा, उसके बाद आप लोगों का स्टेट टीम के द्वारा वेरिफिकेशन होगा, फिर आप लोगों को फाइनली अप्रूवल मिल जाएगा, तो आप लोग iibf सेंटर ओपन कर सकते हो। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप लोग iibf सेंटर सही से ओपन कर लेते हो तो किस प्रकार से आप लोगों को डैशबोर्ड मिलेगा, आप लोगों को लॉगिन कहाँ पे करना है। तो सिंपली आप लोगों को लॉगिन यहाँ पे करना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप लोगों को यूजर आईडी और पासवर्ड मिल जाता है, सिंपली आप लोग यहाँ पे अपना यूजर नेम पासवर्ड फिल करोगे और लॉगिन पर क्लिक करोगे। यहाँ पे यूजर नेम CSC आईडी रहने वाला है और पासवर्ड आप लोगों का फोन नंबर रहने वाला है। लॉगिन पर क्लिक कर देने के बाद आप लोगों के सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आप लोगों का नेम आ जाएगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टोटल कितने स्टूडेंट्स ने रजिस्ट्रेशन किया है और कितने लोगों का एग्जाम यहाँ पे क्लियर हो चुका है। यहाँ पे एक कैंडिडेट एब्सेंट था जिसके कारण यहाँ पे 16 और यहाँ पे 17 शो कर रहा है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि किस प्रकार आप लोगों को स्टूडेंट का एग्जाम दिलवाना है। उसके लिए सिंपली आप लोग यहाँ पे स्टूडेंट के सेक्शन में सिंपली क्लिक करोगे और यहाँ पे सिंपली आप लोगों को व्यू स्टूडेंट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग सारे ही स्टूडेंट का कंप्लीट डिटेल्स देख सकते हो। और यहाँ पे आप लोगों को एक्शन का सेक्शन मिलेगा, तो एग्जाम टाइम में यहाँ पे एक लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। एग्जाम कंडक्ट पर आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोग इनका एग्जाम स्टार्ट करवा सकते हो। और एग्जाम जैसे ही क्लियर हो जाता है आप लोगों को यहाँ पे एक्शन का ऑप्शन मिलेगा, तो एक्शन के सेक्शन में आप लोगों को यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलेगा गेट स्कोर का। सिंपली आप लोग गेट स्कोर पर क्लिक करोगे तो आप लोग इसका स्कोर चेक कर सकते हो कि कितना स्कोर इनका हुआ है। वीडियो के शुरू में मैंने आप लोगों से बात किया था कि किस प्रकार आप लोग iibf के certificate को 2 घंटे में डाउनलोड कर सकते हो एग्जाम देने के बाद। तो दोस्तों आप लोग जैसे ही एग्जाम दे लेते हो तो वो आप लोगों का स्कोर भी बता सकते हैं, साथ ही साथ certificate भी डाउनलोड करके आप लोगों को दे सकते हैं। सिंपली आप लोगों को उन्हें बोलना है कि हमारा स्कोर कितना हुआ है वो हमें चेक करके बता दे। यहाँ पर वो सुपरवाइजर कैंडिडेट के सामने गेट स्कोर पर क्लिक करेगा तो वो सुपरवाइजर आप लोगों का मार्क्स को देख सकता है। जैसे कि यहाँ पे 46 मार्क्स आए हुए हैं और ये पास्ड है। तो दोस्तों यहाँ पे मेंबरशिप नंबर भी शो कर रहा है, तो यही मेंबरशिप नंबर से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो अपने certificate को। तो मेंबरशिप नंबर आप लोगों को अपने सुपरवाइजर से ले लेना है, जहाँ पे भी आप लोगों का exam center है वहीं से आप लोगों को मेंबरशिप नंबर मिलेगा। और सिंपली आप लोगों को यहाँ पे इस लिंक पर आना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद सिंपली आप लोग मेंबरशिप नंबर को यहाँ पे टाइप कर दोगे, सिक्योरिटी कोड यानी कि ये कैप्चा को यहाँ पे फिल करोगे और गेट डिटेल्स पर क्लिक करोगे। जैसे आप लोग क्लिक करोगे आप लोगों के सामने डाउनलोड certificate का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आप लोग डाउनलोड certificate पर क्लिक करोगे तो आप लोगों का certificate भी यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हो certificate यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। इसे ओपन करके आप लोग प्रिंट कर सकते हो और कहीं पे भी यूज में ला सकते हो। हालांकि आप लोगों का iibf certificate 7 दिन में या फिर लगभग 15 दिन में आप लोगों के ईमेल में सेंड कर दिया जाता है iibf की तरफ से। लेकिन अगर आप लोगों को अर्जेंट है, आप लोगों को तुरंत ही अपना certificate चाहिए तो आप लोग सिंपली यहाँ पे इस प्रकार से अपना certificate निकाल सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा कि किस प्रकार आप लोग अपना iibf centre खोल सकते हो, साथ ही साथ किस प्रकार आप लोग अपने iibf certificate को ओनली दो घंटे में डाउनलोड कर सकते हो एग्जाम देने के बाद, ये आप लोगों को पता चल गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे ही नए अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय दोस्तों।